नमस्कार, Jyotish Vastu Aur Upaya के चैनल में आपका स्वागत है। बात करेंगे अस्त शनि के प्रभाव की। शनि अस्त हुए हैं 5 फरवरी 2023 को और ये अस्त रहेंगे करीब करीब 12 मार्च तक अस्त, अस्त रहेंगे ये। तो 5 फरवरी से लेके 12 मार्च तक अस्त रहने पे विभिन्न राशियों पे इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, इस वीडियो में जिन राशियों के ऊपर नकारात्मक प्रभाव पड़ रहा है उनकी चर्चा की जाएगी और उनके बारे में उपाय बताए जाएंगे। उपाय बहुत ही काम, काम के होते हैं। उपाय करने से हमको परेशानी में कमी आती है। परेशानी तो आती है थोड़ी बहुत, परंतु जैसे हाथ में फ्रैक्चर होना है, इसकी जगह हमारा नाखून ही टूट जाए, इतना ज़्यादा फ़र्क उपचार का हो जाएगा। तो वीडियो को प्लीज़ आखिर तक देखें, क्योंकि उपचार करने से आप अस्त शनि के प्रभाव से बच जाएंगे। शनि मंग, शनि या मंगल जो भी जब भी ये अस्त होते हैं तो या उनकी दशा चल रही है, आपकी कुंडली में शनि मंगल अस्त हैं या शनि मंगल की आपकी कुंडली में महादशा चल रही है, तो आपके ऊपर इसका प्रभाव अधिक होगा। और रिलीफ उन लोगों को मिलेगा जिनके ऊपर शनि की ढैया या साढ़े साती चल रही है। तो जो भी ग्रह सूर्य के सामने आता है ना, तो वो उसके प्रकाश में मिल जाता है। अभी सूर्य और शनि एक संग चल रहे हैं कुंभ राशि में। हालांकि ये शनि की मित्र राशि है, सही है ये, तो इसका थोड़ा सा अशुभ प्रभाव में कमी रहेगी। सूर्य के जब भी कोई ग्रह सामने आता है तो वो अपना प्रकाश खो देता है, और जब वो उसके बिल्कुल सामने है का मतलब उसके साथ ही बैठ जाएगा तो पूरी तरह से अस्त हो जाता है, उसका प्रकाश खत्म हो जाता है। अब दो विभिन्न विचारधारा वाले व्यक्ति एक संग एक ही कमरे में हैं। सूर्य दिन का कारक है, शनि रात का कारक है। तो शनि और सूर्य के साथ रहने से कोई शुभ योग का निर्माण तो हो नहीं रहा है। जो ग्रह अस्त होता है वैसे भी उसकी चमक कम हो जाती है, तो सूर्य के संग शनि के आने के कारण शनि की चमक खत्म हो गई है, इसी के कारण सूर्य शनि को अस्त कहते हैं। तो अस्त शनि के कारण जो सूर्य शनि के जो कारकत्व है, प्रभाव है, और वो जो भी कुछ है ना, वो वो देने में संभव नहीं होगा। तो शनि न्याय का देवता है और कर्म का कारक है। इसके अस्त होने के कारण जनता में भय की स्थिति उत्पन्न होएगी, डर का माहौल पैदा होएगा। जनता व सरकार यानी कि जब आप और आपके उच्च अधिकारी, इनमें आपका तालमेल कम बैठेगा। जमीन से निकलने वाली चीज़ों के अंदर आप जॉब करते हैं तो वहाँ आपको परेशानी आएगी। नौकरी का कारक भी शनि होता है और सूर्य होता है। तो शनि तो कर्म करवाता है और सूर्य से हमको नौकरी मिलती है। तो जो भी नौकरी के क्षेत्र में है वो सावधानी से कार्य करें, क्योंकि अगर थोड़ी सी भी गलती होगी तो निर्दोष को दंड मिल जाता है ना, वो वाली स्थिति हो जाएगी। क्योंकि न्याय करने वाले देवता शनि अस्त हैं, तो निर्दोष को भी सजा का भागी मिल सकता है, या न्याय मिलने में देरी हो या न्याय आपको सही नहीं मिले। तो इस प्रकार से आपके शनि खराब प्रभाव देंगे। तो वो कौन सी राशियां हैं जिनको इस समय सावधान रहना चाहिए? तो सबसे पहले राशि है कर्क। कर्क राशि कर्क राशि का स्वामी कर्क राशि है, कर्क राशि का स्वामी चंद्रमा होता है और इस राशि पर विपरीत प्रभाव पड़ेगा क्योंकि इनके एट्थ हाउस में सूर्य और शनि है। तो एट्थ हाउस हमारे आयु का, स्वास्थ्य का, संकट का और गुप्त ज्ञान का, रिसर्च का, सबका होता है। तो जिन लोगों को भी जो उम्र के आखिरी पड़ाव पे है उनको आयु का संकट हो सकता है और जो लोग मध्यम आयु या जो लोग बच्चे हैं उनके स्वास्थ्य में परेशानी देखने को मिलेगी। तो कर्क राशि वालों का स्वास्थ्य प्रभावित हो सकता है शनि के अस्त होने से। दूसरा इनके ऊपर प्रभाव पड़ेगा कि धन की हानि हो सकती है। शनि की यहाँ से सीधी दृष्टि कुटुंब भाव पे भी पड़ रही है तो पारिवारिक जीवन में कलह हो सकती है। पेट से संबंधित रोग, आंखों के रोग, हड्डी के रोग, हृदय के रोग, इन रोगों की रोगों की होने की संभावना या इनसे संबंधित परेशानी भी हो सकती है। जिनके शनि की ढिया चल रही है तो उनके लिए तो शनि अस्त हो गए, अंधे हो गए, तो उनके जीवन में स्वास्थ्य संबंधी दिक्कतें थोड़ी सी कम आएगी। शनि के प्रकोप से बचने के लिए क्या उपाय करें, अब बात करते हैं उपाय की। तो सबसे बढ़िया शनि के प्रकोप से बचने का उपाय है हनुमान आराधना। आप रोज़ हनुमान चालीसा का पाठ पढ़िए, इससे आपके कष्ट काफ़ी कम हो जाएंगे। और साथ ही शनि के मंत्रों का जाप अगर करते हैं ओम शम शनिचराय नमः, तो भी आपको शनि के प्रकोप से मुक्ति मिलेगी। अस्त शनि का कर्क राशि के ऊपर थोड़ा सा नकारात्मक प्रभाव पड़ रहा है। ये पंद्रह से बीस दिन है, इनको आप निकाल दीजिए। शिव आराधना में भी निकाल सकते हैं और शनि आराधना, हनुमान आराधना में भी निकाल सकते हैं।
हनुमान चालीसा का पाठ करना इस समय बहुत ही श्रेष्ठ रहेगा।
हनुमान चालीसा का पाठ करना बहुत ही श्रेष्ठ रहेगा।
आप रोज़ हनुमान चालीसा का पाठ करें, हनुमान मंदिर जाएं।
शनि चालीसा का भी आप पाठ कर सकते हैं।
हनुमान की पूजा करने से भगवान शनिदेव अत्यंत प्रसन्न होते हैं और वो हनुमान आराधना करने वाले भक्तों के ऊपर अपनी कृपा दृष्टि बनाए रखते हैं।
तो कर्क राशि वाले हो जाएं सावधान। सूर्य।
अगली राशि की बात करते हैं तो अगली राशि है कन्या राशि।
कन्या राशि वालों के जो स्वामी है सूर्य, वो फिफ्थ ट्वेल्थ भाव के स्वामी हैं सूर्य, और वो आ रहे हैं छठे घर में और साथ में शनि भी है। दोनों विपरीत विचारधारा वाले लोग रोग, ऋण और शत्रु के घर के अंदर बैठे हुए हैं। शनि भी वहाँ पे है और शनि अस्त हो गए हैं। तो आपको क्या समस्या होएगी कि सूर्य के यहाँ आने से जो संतान से संबंधित है वो प्रॉब्लम हो सकती है। संतान की एकाग्रता में कमी आ सकती है, उसकी बुद्धि थोड़ी भ्रमित हो सकती है, या मानसिक स्वास्थ्य आपका खराब हो सकता है। भय का वातावरण रह सकता है। मानसिक रूप से ऐसा वातावरण बनेगा जिसमें आप तनाव, डिप्रेशन में आ सकते हैं। सूर्य ट्वेल्थ के लॉर्ड हैं और वो वो सिक्स भाव में आ रहे हैं। ये भी वैसे तो वो रोगों का नाश करने के लिए सक्षम है सिक्स भाव में, परंतु शनि के साथ होने के कारण शनि अस्त है, तो इसके कारण आपके मानसिक स्वास्थ्य पर विपरीत असर पड़ेगा। तो कन्या राशि वाले और बुध भी अस्त हो रहे हैं। कन्या राशि वालों के लिए यही उपाय है कि वो इस माहौल से निकलने का प्रयास करें। इस माहौल से और इस प्रकोप से बचने के लिए कि जो डर और भय का वातावरण है उससे निकलने के लिए आपको शनि की चीज़ों का दान बिल्कुल नहीं करना है। आपको शनि मंदिर में जाना है और तेल चढ़ाना है। शनि चालीसा का आप पाठ करिए। शनि के मंत्रों का ओम शम शनिचराय नमः, इन मंत्रों का जाप करिए।
और आप साथ ही शिव आराधना करिए, भगवान शिव की जो होती है, जहाँ पे शिवलिंग रखा रहता है, उस जो धरती से जहाँ से टच होता है, वहाँ का एक उपाय है, वो आप अवश्य करिए, इससे आपको शांति मिलेगी। जब भी शनि अस्त होते हैं या शनि की जो साढ़े साती चलती है, उसमें ये उपाय किया जाता है। तो आप जहाँ पे शिव मंदिर जाइए, आप शिव के वहाँ पे जो जिस ज़मीन पे टच होके शिवलिंग रखा हुआ है, वहाँ पे अपनी शनि की उंगली, शनि की उंगली वो होती है जो हमारे हथेली में सबसे बड़ी उंगली होती है, उस हथेली को वहाँ नीचे टच करिए शिवलिंग के ऊपर, नीचे नीचे जहाँ शिवलिंग रखा ना वहाँ टच करिए। और फिर तेल की धार आप एक दो बूंद तेल डाल के और वहाँ पे शिवलिंग के वहाँ स्पष्ट कराइए, इससे शनिजन्य पीड़ाओं से मुक्ति मिलती है। ये उपाय आप कर सकते हैं। अगर ये नहीं करें तो शनि चालीसा का पाठ अवश्य करें, आपकी परेशानियाँ काफ़ी कुछ हद तक कम हो जाएगी। शनि की पीड़ा से मुक्ति पाने के लिए जो भी फोर्थ क्लास के कर्मचारी होते हैं उनका अपमान बिल्कुल भी न करें। उनका अपमान करने से शनि कुपित हो जाते हैं और वो फिर हमको दुष्परिणाम देते हैं। तो कंस्ट्रक्शन करने वाले कारीगरों का और फोर्थ क्लास के कर्मचारियों का बिल्कुल भी अपमान न करें, उनके साथ सौहार्दपूर्ण संबंध रखें। तो कन्या राशि वाले ये उपाय करें, उनके जीवन में काफ़ी कुछ पॉजिटिविटी आ जाएगी। अगली राशि की बात, अगली राशि जो धनु राशि है, धनु राशि की अगर कुंडली देखते हैं तो उनके थर्ड स्थान के अंदर आ रहे हैं शनि।
बात करते हैं।
ये थर्ड स्थान जो होता है हमारे पराक्रम का होता है, एफर्ट का होता है, मेहनत का होता है, छोटे भाई बहन का भी होता है। यहाँ पे शनि सूर्य के साथ आ रहे हैं और यहाँ पे अस्त हो रहे हैं। तो आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है कि दूसरों के साथ व्यवहार करते समय आपको बहुत तेज़ तर्रार रहना है, बहुत अपने विवेक का काम लेना है, दिमाग का काम लेना है और भावनाओं में बिल्कुल भी नहीं बहना है। बहुत बड़ी आपको चेतावनी दी जा रही है कि बिल्कुल भी आप किसी की बातों में नहीं आए। जितनी ज़्यादा आप चतुराई बुद्धिमत्ता के साथ डील करेंगे लोगों को, उतना ही ज़्यादा आपका फ़ायदा होगा, वरना लोग आपको बेवकूफ़ बना देंगे, आपको चीट कर सकते हैं। व्यापार में है आप तो व्यापार में भी आपको दिमाग से काम लेना, भावना में रिश्तेदारी में बिल्कुल नहीं बहना है और अपने जो धन का लेन देन है उसको सावधानी से करें। चीटिंग होने का, धोखा मिलने का, फरेब होने की आपके संभावना है। बहुत सावधानी से ये पंद्रह बीस दिन निकाल लिए तो आपको बहुत ही बढ़िया रहेगा, वरना आपको धोखे में कुछ नुकसान हो सकता है। धनु राशि वालों का वैसे भी बृहस्पति है, जो बृहस्पति अपनी उच्च राशि में जा रहा है तो वो तो ठीक है कि हाँ वो अच्छी जगह पे है, परंतु फिर भी सूर्य और शनि के एक संग होने से, विपरीत विचारधारा वाले लोगों के एक संग होने से आपको प्रॉब्लम तो आएगी। तो उपाय आप अवश्य करें। उपाय के तौर पे आप शनि मंदिर में जाएं, शनि मंत्रों का जाप करें, ओम शम शनिचराय नमः, और जितनी हो सके हनुमान आराधना अवश्य करें। जो भी व्यक्ति इस पंद्रह बीस दिन के अंदर रोज हनुमान चालीसा का पाठ करेगा, उनके ऊपर शनि का प्रकोप बहुत ही कम हो जाएगा। बुद्धि और विवेक से कार्य करें और किसी का भी आप अपमान न करें इस समय।
वृद्ध लोग जो आपके परिवार के हैं उनकी सेवा आप अवश्य करें या वृद्धाश्रम जाके वहाँ भी सेवा कर सकते हैं। वैसे सबसे बढ़िया है कि अपने आसपास के वृद्ध लोग हैं उनका सम्मान करें, उनके पाँव छुएं और उनका आशीर्वाद लें, ये सबसे बढ़िया उपाय है। तो परिवार में रहें और परिवार के लोगों का साथ आपको मिलेगा, उनका आशीर्वाद रहेगा, तो ये जो अस्त शनि है ये आपका कुछ भी नहीं बिगाड़ पाएगा। अगली राशि की बात करते हैं तो अगली राशि है मीन राशि। मीन राशि के ये युति ट्वेल्थ भाव में बन रही है। तो ट्वेल्थ भाव में सूर्य शनि विपरीत विचारधारा वाले दोनों एक ही जगह बैठे हुए हैं और सूर्य की रोशनी के अंदर शनि का अस्तित्व थोड़ा सा मध्यम हो गया है, या एक तरह से कहते हैं कि अस्त हो गया है शनि। और शनि जब सूर्य के साथ बैठता है तो सूर्य के प्रकाश में वो दिखाई नहीं देता है, इसी को अस्त बोलते हैं, इसी को कहते हैं शनि अंधा हो गया। तो शनि आपके लाभ भाव के कारक है, तो लाभ की मात्रा के स्वामी अस्त हो गए। तो सीधी सी बात है कि लाभ की मात्रा आपके कम रहेगी। आप जो भी कर्म करेंगे तो कर्म फलदाता भी शनि है, तो शनि कर्म अपने कर्म के हिसाब से आपको फल नहीं दे पाएगा और आपके संग कुछ अन्याय होएगा तो न्यायमूर्ति शनि भी कुछ नहीं कर पाएगा। इसीलिए आपके लिए पीड़ादायक और कष्टदायक समय है। इस समय को निकालें, घर के जो भी वृद्ध लोग हैं उनका आशीर्वाद लें और उनके साथ अपने सौहार्दपूर्ण संबंध रखें। शनि के ये अस्त होना आपके लिए कोई ज़्यादा मुश्किल परेशानी नहीं लाएगा। हनुमान चालीसा का पाठ आप करते रहे, शनि मंत्रों का जाप भी आप कर सकते हैं। कुल मिला के न्यायमूर्ति शनिदेव के अस्त होने या अंधे होने का प्रभाव अगर कम करना चाहते हैं तो हनुमान आराधना से जुड़ जाइए। बाकी आपके सभी कुछ अपने व्यवहार को संयमित रखें, क्योंकि जब हमारा व्यवहार संयमित रहता है, सही रहता है, तो हनुमान चालीसा का पाठ किया हुआ भी फलदायी होता है। सही रास्ते पर चलें, यही आपके लिए हिदायत है। तो ये था शनि के अस्त होने का प्रभाव। आपको कैसा लगा वीडियो? वीडियो के अंत में अगर अच्छा लगे तो ओम नमः शिवाय लिखना और अधिक से अधिक लोगों को इस वीडियो को शेयर करें। आपके जीवन में आयु, आरोग्य और ऐश्वर्य की वृद्धि होती रहे, इसी शुभकामना के साथ नमस्कार।